हेलो दोस्तों, आप सभी का इस चैनल पे स्वागत है। आइए देखते हैं आज कैलकुलेशन का नेक्स्ट पार्ट। आज हम मल्टीप्लाई सीखेंगे। हम मल्टीप्लाई दो तीन तरीके से सीखेंगे। देखिए, मल्टीप्लाई अर्थात गुना, गुना सीखना है आज। आज का जो तरीका है वो है टेबल के ऊपर आधारित, मतलब हमें पहाड़ा याद रहना चाहिए। पहाड़ा कहाँ तक? 20 तक या 25 तक पहाड़ा सबको याद रहना चाहिए। अगर याद है तो ठीक है, नहीं तो इसके बाद नेक्स्ट वीडियो जो आएगी उसमें बिना पहाड़े के भी कार्य हो जाएगा। बड़े से बड़ी संख्याओं का गुना आप इजीली कर पाएंगे। देखिए, मैं कुछ एग्जाम्पल लिखने जा रहा हूँ। देखिए, ये एक कैलकुलेशन है। अभी देखिए, यह है बारह इंटू चौंसठ, मतलब बारह में चौंसठ का गुना करना है। सिंपल सा दिख रहा है, परंतु हमें लग रहा है गुना करना कितना हार्ड है। देखिए, आपको अगर हम मैंने इस रूप को चेंज करके ऐसे अगर लिख दिया, इसको ऐसे लिख दिया तो क्या हर्ज है? हाँ या ना? अगर आपने दो में तीन का गुना किया तो छः आएगा, या तीन में दो का गुना किया तब भी छः आएगा। देखिए इधर देखिए, अगर आपने दो में तीन का इस तरीके से गुना किया छः आएगा, या आपने तीन में दो का गुना किया तब भी छः आएगा। मतलब संख्या को आगे पीछे करने पर भी गुना करने पे उत्तर में कोई परिवर्तन नहीं होता है। आइए देखें, जैसे 12 में चौंसठ का गुना करना था, हमने चौंसठ में 12 का गुना कर दिया तो क्या कोई दिक्कत है? नहीं। इसके बाद हमने क्या देखना, क्या हमें 12 का पहाड़ा आता है? तो 12 का अगर पहाड़ा आता है तो हम पूरा 12 ले लेंगे। 12 का पहाड़ा आता है जी बिल्कुल। देखिए बारह चौबीस, बारह तीन छत्तीस, बारह चौको अड़तालीस, तो एक संख्या में लिखें और चार कैरी फॉरवर्ड, है ना। इसके बाद क्या है, बारह पंजे साठ, बारह छः बहत्तर, बहत्तर और चार छिहत्तर, ये हो गया आपका easily answer seven six eight. यह विधि तब तक लागू होती रहेगी जब तक आपको पहाड़े याद है और कैलकुलेशन आगे पीछे करके देख सकते हैं। आइए देखते हैं और एक दो कैलकुलेशन और देखते हैं। देखिए, यह है आपका 15, इसमें मल्टीप्लाई करना है 17 का। ये लिख लेते हैं और एग्जांपल, 12 में करना है 38 का, ठीक है। और देखिए ये हो गया 13 में 17 का। एक एग्जांपल और देखिए, थर्टी फाइव में हम दे देते हैं सत्रह का, ठीक है। अब देखिए एक बार में उत्तर कैसे याद करना है, या याद करना सॉरी लाना कैसे है। देखिए सत्रह का पहाड़ा पंद्रह में पढ़ना है, सत्रह का पहाड़ा आता है, या तो पंद्रह का भी कर सकते हैं, पंद्रह का पहाड़ा इजी है, या सत्रह का देखिए सत्रह एकम सत्तर चौंतीस सत्तर तीन इक्यावन सत्तर चौका अड़सठ सत्रह पच्चीस पचासी, पचासी मतलब पाँच कैरी फॉरवर्ड आठ, ठीक है। इसको दिमाग में रख लीजिए, मैं अभी समझाने के उद्देश्य से लिखते जा रहा हूँ। अब पूरा सत्रह का मल्टीपल कर लीजिए, सत्रह एकम सत्रह, सत्रह और आठ कितने होते हैं, तीन जोड़िएगा तो बीस हो जाएंगे और पाँच जोड़िएगा तो पच्चीस हो जाएंगे, टू फाइव फाइव, ठीक है। इधर देखिए बारह में अड़तीस का गुना करना है, या मैं ये बोल सकूं, बोल सकता हूँ अड़तीस में बारह का गुना करना है, दोनों का मतलब यही है, बारह में अड़तीस का गुना करना है या अड़तीस में बारह का गुना करना है। मुझे इजली बारह का पहाड़ा आता है, मैंने बोला यस मुझे आता है। बारह चौबीस बारह छत्तीस बारह चौक अड़तालीस बारह पंजे साठ बारह छः बहत्तर बारह सत्ते चौरासी बारह अट्ठे छियानवे, छियानवे की छः हाथ पे आई नौ, कैरी फॉरवर्ड एक संख्या में लिखते हैं, ठीक है। अब क्या करना है, बारह चौबीस बारह तिया छत्तीस, देखिए एक बार इसके गुना कर दिए पूरे संख्या को, एक बार इससे कर दिए बारह चौबीस बारह तिया छत्तीस, छत्तीस और नौ कितना हो जाएगा जी, देखिए फोर्टी फाइव हो जाएगा। ये हो गया आंसर फोर फाइव सिक्स, ठीक है। देखिए आगे देखिए ये पैंतीस में सत्रह का करना है या सत्रह में पैंतीस का गुना करना है, तो आपको सत्रह का पहाड़ा आता है जी पूरा, जब तक आपको पहाड़े आते हैं तो इजीली गुना आप कर पाएंगे। देखिए सत्रह चौंतीस सत्रह इक्यावन सत्रह चौक अड़सठ सत्रह पच्चीस पचासी और कैरी फॉरवर्ड आठ। मैं समझाने के उद्देश्य से ये कैरी फॉरवर्ड लिख देता हूँ ताकि आप लोग को अच्छे से समझ में आ जाए। और देखिए फिर पूरे सत्रह का तीन में गुना कीजिए, सत्रह चौंतीस सत्रह तीन इक्यावन, इक्यावन और आठ कितना हो जाएगा fifty nine, five nine nine five हो गया। अगला देखिए सत्रह में तेरह का पहाड़ा पढ़ना इजी है या तेरह में सत्रह का पहाड़ा, जैसे आपको सुविधा या सरल लगे। अब देखिए मैंने इसको तेरह में सत्रह का पढ़ दिया ताकि मेरा इजीली हो जाए। सत्रह चौंतीस सत्रह तिया इक्यावन, वन है ये फाइव, सत्रह कम सत्रह, और फिर सत्रह में पाँच जोड़ दीजिए कितना हो जाएगा, बाईस हो जाएगा। ये हो गया टू टू वन। इस तरीके से आप कोई भी calculation two by two multiple, मतलब दो संख्या में, दो अंकों की संख्या में दो अंकों की संख्या का गुना करिएगा तो मौखिक आप बता सकते हैं जब तक आपको पहाड़ा याद है। इसके बाद की कैलकुलेशन जब हमें पहाड़ा नहीं समझ में आएगा, टेबल हम नहीं पढ़ पाएंगे, उसके लिए क्या करेंगे, उसके लिए हम देखेंगे नेक्स्ट कैलकुलेशन का पार्ट। मिलते हैं तब तक के लिए धन्यवाद।